हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। स्वागत है एक नए वीडियो में आपका। मेरा नाम है पंकज। दोस्तों, आज हम आए हुए थे एक ऐसी प्रदर्शनी में जहां पर हमको ड्रैगन फ्रूट बहुत ज़्यादा मात्रा में दिखाई पड़े और इनका जो जो इसकी जो खासियत होती है, क्या इसके बेनिफिट होते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी आज आपको हम देने वाले हैं। और यहाँ से ले भी चलेंगे, साथ में आपको इसको फ्रूट को काट करके भी दिखाएंगे कि किस किस कलर के फ्रूट होते हैं और इसको इंडिया में इतना ज़्यादा क्यों महत्व दिया जा रहा है, इसकी खेती पर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है, वो भी आपको बताएंगे। क्या क्या इसका प्रॉफिट होता है, क्या बेनिफिट होते हैं, वो भी आपको बताएंगे। तो यहाँ पर से हम ले चलते हैं। यहाँ देखिए लखनऊ में एक प्रदर्शनी थी, वहाँ से हम ले जा रहे हैं। और ये लगभग 500 ग्राम के आसपास का एक फ्रूट होता है। जो इंडिया के जो महाराष्ट्र वगैरह में होते हैं वो लगभग 400 ग्राम के आसपास के होते हैं और जो विदेशी वाले होते हैं, जो फॉरेन के हैं, वो थोड़ा सा उनकी जो पत्तियाँ ऐसी ऊपर निकली होती हैं, ये देखिए अभी एक किलो हम यहाँ से तौल के ले जा रहे हैं। और ये मार्केट में लगभग सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक के बड़ी-बड़ी दुकानों पर मिल जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, हम यहाँ से तीन फ्रूट लेकर आए थे, एक किलो में तीन फ्रूट चढ़े थे। और ये जो फ्रूट हैं ये आपको जो दिखा रहे हैं ये इंडिया के हैं और जो ये दूसरा वाला रखा हुआ है ये भी इंडिया का ही है। आजकल हमारे घरों में लोग छतों पर इसको पॉट में या फिर क्यारियों में ज़रूर लगा रहे हैं सभी लोग और काफ़ी ज़्यादा इसका प्रचार प्रसार हो रहा है। तो इसकी जो बेनिफिट्स होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। ये जो फ्रूट है ये बाहरी फ्रूट है, फॉरेन फ्रूट है, इसलिए इसकी जो पत्तियाँ होती हैं ये देखिए ऊपर से जो पत्तियाँ ऐसी दिख रही हैं और इसके अंदर का जो गूदा होता है वो सफ़ेद होता है। तो बिल्कुल कीवी का फ्रूट मान लीजिए, इसको कीवी के तरीके से निकलते हैं अंदर। तो चलिए आपको दिखाते हैं थोड़ा अंदर इसको काट करके और इसकी डिटेल भी आपको बताते हैं। दोस्तों जो ड्रैगन फ्रूट होता है इसको कमलम भी कहते हैं और इसकी मूल उत्पत्ति स्थान जो है वो अमेरिका है। इसे एक बार लगाने पर 15 से 20 साल तक यह फल देता रहता है। स्वाद में ये दो प्रकार के होते हैं, मीठा और खट्टा, लेकिन मीठे वाले ड्रैगन फ्रूट की ही खेती की जाती है। ये तीन रंगों के होते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो कलर के ड्रैगन फ्रूट हैं जो अभी हम आपको काट कर भी दिखाएंगे। पहला होता है छिल, जिसका छिलका जो है गुलाबी होता है, अंदर सफ़ेद निकलता है। दूसरा गुलाबी छिलका होता है और लाल गूदा होता है अंदर। तीसरा जो होता है उसका छिलका जो होता है पीला होता है और अंदर जो है सफ़ेद या क्रीमी निकलता है। तो बहुत सारी प्रॉपर्टी इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है, इसलिए इसे सुपर फूड या कीवी का बाप भी कहा कह सकते हैं आप। चलिए आपको ये काट करके दिखाते हैं। देखिए अंदर ये जो है ये अंदर से भी गुलाबी निकलता है और ऊपर से भी गुलाबी दिखता है। ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर होता है। इसका छिलका थोड़ा पतला होता है जो, लेकिन जो फॉरेन वाला होता है उसका छिलका थोड़ा मोटा होता है। ये देखिए अंदर से बिल्कुल गुलाबी निकलता है और कीवी के जैसे इसमें बीज भी बहुत सारे होते हैं। दोस्तों इसमें विटामिन्स मिनरल्स बहुत मात्रा में होते हैं, साथ ही साथ इसमें जो फाइबर होता है उसकी मात्रा बहुत होती है, इसलिए इसका सेवन शुगर पेशेंट भी बहुत अच्छी मात्रा में कर सकते हैं, उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है।
और पेट के लिए, आंतों के लिए बहुत ज़्यादा रामबाण काम करता है, आंतों की सफाई करता है और पाचन को बढ़ाता है। और ये देखिए जो फॉरेन वाला है ये इस तरीके से इसका कलर होता है, अंदर सफ़ेद निकलता है, लेकिन देखने में ऊपर से गुलाबी दिखता है। दोस्तों ये जो फॉरेन वाला है, जो सफ़ेद वाला होता है, ये खाने में थोड़ा कम टेस्टी होता है, इसका टेस्ट कुछ ज़्यादा अच्छा तो नहीं लगता है, लेकिन जो गुलाबी वाला होता है उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है। तो अगर आप अपने घर में कहीं भी लगाना चाहते हैं तो आप गुलाबी वाला ही लगाएं, इसको पता करके वैरायटी लगाएं, जिसके यहाँ पहले से फल लग रहे हों, फल की आप क्वालिटी ज़रूर चेक कर लें, उसके बाद ही अपने घर में लगाएँ। और अगर आप अपने छत पे या कहीं भी लगाना चाहते हैं तो उसके लिए जो मिट्टी होती है वो बहुत ज़्यादा वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। इसे आप पत्ती से कटिंग करके आसानी से लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा नए पौधे तैयार कर सकते हैं। लेकिन ये मरुस्थलीय पौधा होता है और सूखा वातावरण इसको बहुत ज़्यादा पसंद होता है, इसलिए जल भराव जहाँ पर हो जाता है या ऐसी मिट्टी जिसमें नमी ज़्यादा स्टोर हो जाती है, उस मिट्टी में इसको बिल्कुल ना लगाएं, नहीं तो ये पौधा बड़ा होकर भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। और ध्यान रखें कि वैरायटी अच्छी हो, नहीं तो आप जब लगाएंगे तो कम से कम दो ढाई साल बाद इसमें फल आना शुरू होते हैं और तब तक कि आपकी मेहनत बिल्कुल बेकार चली जाएगी। इसलिए वैरायटी बहुत ही चुन करके लगाएं और मिट्टी ऐसी बनाएं जिसमें पानी बिल्कुल ना रुके और इसको खुली धूप बहुत पसंद होती है और साथ में इसको सहारा भी चाहिए होता है, नहीं तो ये हवा अगर तेज़ चल गई तो ये टूट जाता है, क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ होती हैं उसमें पानी बहुत स्टोर रहता है, रेशे बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसका वेट जो है बहुत भारी होता है, इसलिए ये टूट करके गिर जाता है और इसको सहारा इसलिए चाहिए होता है। और जहाँ भी आप जिस पॉट में लगा रहे हैं उसमें आप ड्रेनेज होल ज़्यादा से ज़्यादा करें, मिट्टी अपनी बहुत ही अच्छी बनाएं, वेल न्यूट्रिशन इसमें होना चाहिए और वेल ड्रेन्ड भी मिट्टी होनी चाहिए। नहीं है तो आप सैंड मिला सकते हैं या जो बजरी होती है उसको आप मिला लें, ताकि उसमें पानी कभी भी बिल्कुल रुका ना रहे। जैसे ही बारिश हो ज़्यादा या फिर कोई भी पानी आप ज़्यादा दे रहे हैं तो वो तुरंत निकल जाए वहाँ से। अभी इंडिया में इसकी खेती बहुत बड़ी मात्रा में स्टार्ट होने लगी है और जो पीला वाला dragon fruit होता है उसकी भी कहीं कहीं पर खेती होना स्टार्ट हो चुकी है। जैसे ही उसका रिजल्ट अच्छा आएगा तो लोग उसको भी बहुत ज़्यादा मात्रा में लगाना शुरू करेंगे। और इसका जो रेट है वो इसीलिए हाई रहता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिनरल्स होते हैं, सब कुछ पाया जाता है और खेती थोड़ा कम मात्रा में है अभी। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा।